देखिए दोस्तों, कल जो ये मोटर शाम के पाँच बजे आ चुका था और लगभग आज शाम के पाँच बजे तक ये मोटर देना है, तब हमारा जो है चौबीस घंटा पूरा हो जाता है। और मोटर जब आएगी हम चौबीस घंटे में वापस ही देंगे। तो ये मोटर आ चुकी है हमारे पास, आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार है पांडुबी। तो ये जो मोटर है इसका जब भी कभी आप मोटर पहली बार खोलते हैं तो इसका जो सामान है आपको दुकान से क्या-क्या लाना पड़ता है उसके बारे में आज बताएंगे कि इस हम जब भी मतलब हमारे पास अभी कोई तार नहीं था, कोई लकड़ी नहीं थी रिवाइंड करने के लिए, कच्चा रबर, चिकट टेप कुछ भी नहीं था। तो ये सारी जो चीज़ें हैं मैं लेके आया हूँ। तो आप जब कभी दुकान में जाएंगे तो फिर आपको क्या-क्या चीज़ें लेके आनी होंगी इस मोटर के लिए मैं आपको दिखाऊंगा। अभी देखिए इस मोटर में क्या-क्या कमी है। इसके अंदर लकड़ियाँ नहीं है, इसके अंदर स्लॉट पेपर नहीं है, इसके अंदर तार नहीं है, आ, इतनी सारी चीज़ें हैं, मैं आगे आपको बताऊंगा। अभी आप देख सकते हो सबसे पहले मैंने इस तार को निकाला, इस मोटर के अंदर से तार को निकाला, वहाँ पर उसको जला दिया, वहाँ पर या फिर यहाँ पर कहीं पर तो इसको जला दिया। और जलाने के बाद फिर वो दुकानदार को देख के फिर जो है मैंने तार लेके आया हूँ। ये देखिए, ये सबसे पहले आता है वाइट पेपर। ये देखिए ये वाइट पेपर है, कुछ इस प्रकार है ये वाइट पेपर। ये हमको लेना है, लगभग ये तीस रुपये का आता है, कितने फीट नहीं पता, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा आता है। इसके अंदर दो तीन मोटर आराम से हो जाएंगी, ठीक है। इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, इसको सिर्फ ज़रूरत होती है जब हम मोटर रिवाइंड करते हैं तो एक चीज़ बनाना पड़ती है हमको, मैं आपको दिखाऊंगा ये वाला चीज़। अगर ये हमको बनाना है, मतलब मोटर रिवाइंड करने के लिए ये चीज़ लगेगा हमको, कुछ इस प्रकार बनाना होगा, तो ये जो है वो इस पेपर से बनेगा, राइट। तो सबसे पहले ये पेपर चाहिए हमको पहली बार में। दूसरी बार ये लकड़ियाँ चाहिए, ये लगभग तीस रुपये का पेपर है, इतना बड़ा, ठीक है। और ये जो लकड़ियाँ हैं दस रुपये की हैं लगभग, आप देख सकते हो लगभग मेरे हिसाब से डेढ़ फीट की होंगी शायद, ठीक है। डेढ़ फीट की इसके अंदर कितनी लकड़ियाँ होंगी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस लकड़ियाँ हैं, ठीक है। तो ये देखिए ये भी पेपर के बराबर आएगा। अगर आपको अंदाज़ा नहीं लग रहा तो मैं आपको बताऊंगा, एक दो, दो ईद की हैं समझ लो। तो ये लकड़ियाँ जो हैं दस रुपए के, इसके अंदर भी एक मोटर आराम से हो जाएगा। मैं कहता हूँ लगभग दस पंद्रह रुपए की लकड़ियाँ लगेंगी। वैसे तो एक लकड़ी यहाँ से लेके वहाँ तक लंबी आती है, मैंने इसको तोड़ दिया है। वो इसलिए तोड़ दिया क्योंकि थैली के अंदर नहीं बैठ रही थी, अभी इसको तोड़ना ही है, ठीक है। तो लगभग एक मोटर के लिए हमको एक पंद्रह रुपये की लकड़ियाँ बहुत ज़्यादा हो गई, ठीक है। चौबीस स्लॉट हैं तो आप उस हिसाब से इसका गणित लगा लीजिए। ये दूसरा काम है। फिर आता है हमारे पास एक कच्चा लब्बर। तो ये कच्चा लब्बर आप देख सकते हो इतना है, लगभग बीस रुपये का कच्चा लब्बर है ये, बीस रुपये का कच्चा लब्बर आएगा इतना। ये लगेगा हमारी मोटर को जॉइंट लगाने के काम आएगा, ठीक है। ये दूसरा बात। तीसरा जो चीज़ है हमारे थैली के अंदर क्या निकलता है इसके बारे में बाद में बात करेंगे। तार है वो, फिर से आता है ये स्लॉट पेपर। तो ये जो स्लॉट पेपर है ये मोटर के स्लॉट में यूज़ होता है इसके अंदर, ठीक है। इसके अंदर हमें सबसे पहले ये वाला पेपर लगाना पड़ेगा, फिर हमारी कॉइल बैठेंगी। तो लगभग ये भी स्लॉट पेपर है, लगभग तीस रुपये में आ जाता है और इसमें तीन मोटर आराम से बन जाती है। और ऐसी मोटर हैं तो बात ही मत करो, ऐसी मोटर लगभग दस पंद्रह हो जाएंगी, ठीक है। लेकिन अगर वी सिक्स मोटर हो तो तीन मोटर लंबे लंबे स्लॉट के आराम से तीन चार पाँच भी हो जाएंगी, ठीक है। और इसकी भी कीमत है तीस रुपये। फिर से हमारे इसके अंदर बच के आ जाता है, देखते हैं थैली के अंदर, ये है चिकट टेप। मैंने इसको फोड़ दिया है वहीं पर क्योंकि इसको लगाना था मेरे को लकड़ियाँ, मेरे को थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था। मैंने बीच में इसको काट के इसके ऊपर चिकट टेप यूज़ किया। लगभग ये दस रुपये का आएगा। तो ये सारी चीज़ें लगेंगी मोटर रिवाइंड करने के लिए। और फिर आता है तार, राइट, ये वाला तार लगभग दो किलो नौ सौ ग्राम का तार है। अभी चीज़ें का प्राइस मैं बताता हूँ फिर से एक बार। ये बीस रुपये का आता है, ये दस रुपये का आता है, ये तीस रुपये का आता है इतना सारा, ये दस रुपये का है, ये तीस रुपये का है इतना सारा, ठीक है। और तार की कीमत हम बताएंगे नहीं आपको, लास्ट में आपको मिलेगा पेड video, उसके अंदर हम बताएंगे। अभी सिर्फ तार के बारे में इतना बता सकते हैं, ये कौन सा है, एक्वा फ्लो का तार है, ठीक है। एक्वा फ्लो, एक्वा फ्लो कंपनी का तार है, वन टू गेज का है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको मार्केट से लानी होंगी, तो इसके अंदर आपकी मोटर रिवाइंड हो जाएंगी। और कुछ और कुछ चीज़ें जो हैं अपने घर पे बनानी होंगी तभी आप इसको रिवाइंड कर पाएंगे। फ़िलहाल आप ये तो समझ गए सारी चीज़ें, ठीक है। सिर्फ अभी फ़िलहाल इतना बता देता हूँ, हमारे यहाँ पे अभी फ़िलहाल इसका जो डिफरेंस है एक सौ दस रुपये सौ रुपये चल रहा है। और ये कुछ आप इस प्रकार देख सकते हो। और भी चीज़ें जो हैं रिवाइंड करने के लगे लिए लगेंगी, वो होता है हमारे पास एक चॉपर, वो हमको घर पे ही बना लेना पड़ता है, ठीक है। ये घर पे ही बना लेना पड़ता है। और एक सेप देने की लकड़ी, ये वाली पीवीसी पाइप को बस इधर चिकट टेप लगा देना है, बन जाएगा। ये भी घर पे ही बनाना है। इसका भी video ऑलरेडी हमारे चैनल पे है, आप एक बार जाके ढूंढ के चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो कुछ ऐसी बात है। फिर लगेगा हमको फार्मा, फिर हमको लगेगा फार्मा, ठीक है, ये वाला फार्मा। अब दोस्तों आप ये देख पाएंगे, ये जो है patti pepar, हम जिसको स्लॉट पेपर भी कहते हैं, इसको कुछ आपको इस तरह टुकड़े करने होंगे और इस तरह स्लॉट के अंदर यानी कि मोटर के स्लॉट के अंदर डालना होगा। आप देख सकते हो हमने कुछ इस प्रकार जो है इसके अंदर डाल दिया है। बस स्लॉट पेपर यही काम आता है और कुछ नहीं। अभी दोस्तों आप देख पाएंगे ये मेरे पास पाँच एम एम का वाइट पेपर है। तो इतना सारा जो पेपर है आ, अभी बच गया है, क्योंकि दोस्तों मैंने ये जो है ये दोनों चीज़ जो है रिवाइंड करने के लिए वही पाँच एम एम यानी कि वाइट पेपर से ही बना है। तो बस वाइट पेपर हमारे राउंड के लिए काम आएगा, इस तरह कॉइल डालने के लिए काम को आएगा और राउंड के लिए भी काम को आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार जो है हम वाइट पेपर का जो है यूज़ करते हैं।
और दोस्तों आप देख सकते हैं हमने कॉइल भी बना लिया है। ये जो है एक्वा फ्लो का जो कॉइल है बना लिया है। कुछ इस प्रकार हम तार रखते हैं और इस पाइप के ऊपर से लेके अकेले ही कॉइल बनाते हैं। इसको दो व्यक्ति की ज़रूरत नहीं होती, ये हमारे पास फार्मा था और बस ये जो है कॉइल इसके अंदर डाल देनी है। कॉइल डालने के बाद हमें इस कॉइल को लॉक भी तो करना है, इसलिए हमें चाहिए लकड़ी। ये देख सकते हैं आप, मैंने इतनी सारी लकड़ियाँ जो हैं वही जहाँ पे तार मिलता है वहीं पर ये लकड़ियाँ मिलेगी जिसको हम कामटी कहते हैं। बस उसको लेके आना है। बस उसका यही काम होता है कि ये जो तार हैं स्लॉट के अंदर के जो तार हैं वो बाहर ना आए ना आए, क्योंकि अगर दोस्तों ये तार बाहर आ गया तो ये जो तार है वो रोटर को घिसेगा, इसीलिए बस ये कॉइल लॉक करने के काम आती है लकड़ी। तो इस प्रकार जो है हम दोनों जो साइड हैं इस लकड़ी की मदद से इस कॉइल को लॉक कर देते हैं। अभी आपको इस लकड़ी का उपयोग तो समझ में आ ही गया होगा। अब जो दोस्तों अगली जो चीज़ें हैं हमारी थैली के अंदर वो है कच्चा लबर। तो ये आता है कच्चा लबर, इसको काट के आपको कुछ इस तरह टुकड़े जो हैं वो कर लेने हैं। अभी ये जो टुकड़े हैं आप जॉइंट पे इस प्रकार पूरा कॉपर कवर कर देना, यानी कि कच्चा लबर से आपको पूरा जो कॉपर है तार का वो आपको कवर कर देना है ताकि इसके अंदर पानी ना घिसे। एक प्रकार का रबर ही है जो कि पानी को इस जॉइंट के अंदर घुसने को नहीं देता है। बस इस कच्चा लबर का वही काम है। और अगर बीस रुपए का कच्चा लबर लाएंगे तो दो मोटर आराम से हो जाएगा। अभी जो है ये आप देख सकते हैं चिकट टेप, ये चिकट टेप जो है हम क्या करते हैं कि कच्चा लबर लगाने के बाद उसे ऊपर से जो है चिकट टेप लगाते हैं। बस ये कच्चा लबर को इधर उधर से फैलने से बचाता है और निकलने से बचाता है। तो ये सारी जो चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है। तो उसी के साथ हमारी मोटर जो है वो भी रिवाइंड हो चुकी है टोटल तरीके से, आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह फिनिशिंग के साथ हमने जो है मोटर को है जो बनाया है और इसको जॉइंट मार के पूरा जो है ओके हो चुका है। तो बस यही सारी चीज़ें चीज़ें जो थी जो इस मोटर को रिवाइंड करने में लगने वाली थी। अब इसको राउंड पेपर की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि वाइंडिंग जो है पूरी है बॉडी के अंदर है। अगर बॉडी के बाहर अगर वाइंडिंग होती तो वाइट पेपर पाँच एम का हमें यूज़ करना पड़ता। तो बस यही है इसको। तो आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार जो है हाँ हमारे पास जो है सब कुछ चीज़ें हैं रिवाइंड करने के लिए। देखिए दोस्तों अभी ये पाँच एच पी की मोटर है, अभी हम इसको फुल्ली रिवाइंड कर चुके हैं, ठीक है। हमारे पास कोई वायर वगैरह कुछ नहीं था, बॉक्स वगैरह कुछ भी नहीं था। दुकान से जाके हम वायर लेके आए और इसको रिवाइंड कर दिए। जितना टर्न था, जितना सब कुछ सब कुछ ओके कर दिए, आप देख सकते हो, ठीक है। तो अभी जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर जो तार जो है पूरा तरह से ख़त्म हो चुका है और इतना तार बच गया है, ये देख लीजिए। और ये तार कितना बच गया है मैं आपको दिखाता हूँ।
ये अभी जीरो पे अगर इसका वज़न कर देते हैं तो आप देख सकते हो ये सौ ग्राम का है, ठीक है। ये लगभग सौ ग्राम का तार बचा है। तो इसी तरह एकदम एक्यूरेट तार लेके आना है आपको मार्केट से। अगर ज़्यादा लेके आएंगे तो हमारा घाटा है, इसमें ज़्यादा पैसे चल जाते हैं। हालांकि ये सौ ग्राम बच गया तो इसमें कोई टोटा नहीं है। इसको हम अगर जला के बेचेंगे तो फिर भी हमारे तीस चालीस रुपये तो आ ही जाएंगे, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सौ ग्राम ज़्यादा रहे तो अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन दो तीन सौ ग्राम नहीं रहना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह अगर आपको तार एक्यूरेट लेके आना है तो आपको काम करना है, हमारे पेड video के अंदर हमको तार एक्यूरेट कैसे लेके आना है, यानी कि इतना ही तार बचे, इससे ज़्यादा नहीं। हमें कभी-कभी इतना तार बच जाता है कि सिर्फ पचास ग्राम साठ ग्राम, अभी ये ज़्यादा बच गया, ठीक है। ये कॉइल साइज की वजह से वगैरह बच जाता है। अगर ज़्यादा कॉइल साइज पहले का वो हमने छोटा कर दिया तो बच जाता है ज़्यादा, लेकिन सिर्फ ज़्यादा सौ ग्राम से ज़्यादा तार हमारा कभी भी बचना नहीं चाहिए, नहीं तो फिर हमारा घाटा हो जाता है। तो दुकानदार कितना भी देता है, दुकानदार मेरे को बोल रहा था कि अभी सौ ग्राम एक्स्ट्रा ले लो, लेकिन मुझे जितना चाहिए था उतना कैलकुलेशन से मैंने लिया है और तार ज़्यादा नहीं बचा है और मेरे इसके अंदर ज़्यादा घाटा नहीं हुआ है। तो इसी तरह जो है आपको एक्यूरेट तार अगर मोटर को लाना है तो वो पेड video के अंदर हमने बताया, तो डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करें। उस video के अंदर हमने पूरी तरह से बता दिया है कि आपको एक मोटर के लिए कितना तार लेना है और कितना नहीं। तो ज़्यादा तार लेंगे तो घाटा हो जाएगा, ठीक है। तो इतना तार हम हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बस मैंने सोचा कि आपको बता दूं तो बता दिया, ठीक है। तो इतना तार हम इसको सेविंग कर लेंगे, कुछ इस प्रकार ऊपर सेविंग हो जाता है, फिर से हम जला के वापस दे देंगे।